हलो फ्रेंस आप सब्वीक को मेरा प्यारदा नमस्कार मैं रभी ओपी शर्मा राजस्तान जापूर से और उमीद करता हूँ कि आप सब लोग अभी गरुमा होंगे, सुरक्षित होंगे, अपने परिवार के साथ होंगे, अपने फैमली को समय दे रहे होंगे और इस समय बाहर निकलना भी ठीक नहीं है, और कहीं ने कहीं हमारी एक गलती हमारे पूरे परिवार पर भारी पड़ सकती है, तो मेरा ऐसा मानना है कि अगर आप अपने परिवार और अपने देश को प्यार करते हैं, तो ऐसी गलती नहीं करेंगे, बहुत ज़्यादा मैक्ट से जुड़ा हूँ, और फिसलिए कई समय से मैं उसके अंदर काम कर रहा हूँ, आज उसी को लेके मैं बात कर रहा हूँ, और ये मैं वीडियो उन लोगों के लिए बना रहा हूँ, जिनों अपनी जिंदगी के अंदर डारेक्ट सेलिंग बिजनस के बारे में सुना पर कभी समझा नहीं, आज ये वीडियो उन लोगों को समर्पित है, जिनों अपनी जिंदगी के अंदर सिर्फ एक बाहरे के उपर काम किया, उस दारे से कभी बाहर निकलने का प्रयास नहीं किया, अगर वो नोकरी कर रहे हैं तो उसे जिंदगी पर नोकरी को नोना फोकस किया, और अगर वो टेडिशनल विजनस कर रहे हैं तो जिंदगी वनों से उसे को पर फोकस किया, आज ये वीडियो उन लोगों को समर्पित है, और इसलिए है क्योंकि आज जो व्यवस्ता बनी हुई है पूरे विश्वे कि उसको देखते वे, मैं ये वीडियो जारी कर रहा हूँ, दोस्ता आज एक वाइरस ने पूरे विश्वे को रोग दिया, जी हाँ मैं बात कर रहा हूँ COVID-19, कॉरोना वाइरस की, इस वाइरस ने पूरे विश्वे की अर्थ व्यवस्ता को हिला कर रख दिया, देश के देश एक दिन में बंद हो गए, और मैं फोन पे काफी लोगों की अंदर रुख गया, बड़ी-बड़ी फैक्ट्रिया बंद हो गई, बड़ी-बड़ी अंदस्ट्रिया बंद हो गई, बड़े-बड़े मल्टिप्लेक्स बंद हो गई, बड़े-बड़े मॉल्स बंद हो गई, छोटी-छोटी दुकाने बंद हो गई, एक आदबी की नो नोक्रियां जो नोक्री पर जाया कर तद गर 25 पता हैं लूक्रियां नोक्रिया सब कुछ रिल गया नूद कर नो बाыв लुपॐयाच जाने वाली इंडिस्ट्रिया बंद हो चुकी अब मैं यहांपर यह बात कर Dan कि यह आप सब जानते हैं मुझे पता है आप सब जानते हैं लेकिन मैं यह बात करना जा रहा हूं कि ये जो वाइरस आया जिसने सब कुछ एक दिन में बंद कर दिया ये वाइरस कितने समय ते कोल चलने वाला है अभी तके कितनी जिंदगिया और तभा करेगा ये ना आप जानते हैं ना मैं जानता हूं ना सरकारे जानती है समझने की बात यहाँ पर यह है कि हम लोगों ने जो पूरी जिंदगी किसी काम में लगाया चाहिए वो नोकरी थी चाहिए वो फैक्टरी थी मैं बात कर रहा हूं इस सब कुछ चोपट कर दिया आपका नोकरी करने वाला आदमी जो नोकरी किया करता था उसने को सेविं करी चोटी मोटी जिससे वो अपने दिनों का खर्चों को निकाल रहा है लेकिन कब तक निकालेगा इंडस्ट्री जिसने करोरो रुपया लगा कि इंडस्ट्री खोली जिसके मैंटिनेंस दिन बढ़ दिन बढ़ रहे हैं जिसके maintenance खर्चे आ रहे हैं, वो कब तक करेगा? और सबसे बड़ी बात कि क्या इस वाइरस के जाने के बाद भी परिस्तितियां कब तक normal होगी? हम जानते हैं क्या नहीं जानते हैं, आप जानते हैं, नहीं जानता हूँ. हमारा सबसे बड़ा चैलेंज क्या होता है, फ्रेंड्स, हम जिन्दगी में जिस काम को करते हैं, तो हम उसके पीछे उसी दाएरे से बार नहीं निकलते हैं. अगर मैं नोकरी कर रहा हूँ, तो मेरा दाएरा सिर्फ नोकरी ही रहेगा. अगर मैं इंड़स्ट्री लोगा आगे बैठा हूँ, तो मेरा दाएरा सिर्फ ने इंड़स्ट्री ही रहेगा. और इस वाइरस नोको खतम कर दिया. और खुलने के बाद भी, लोगडाउन खुलने के बाद भी, परिस्थितिया कब तक नॉर्मल होगी? कोई नहीं जानता. उस समय क्या होगा? क्या आपको लगता है जो आप नोकरी कर रहे हैं, आपको अपिस मिल जाएगा? अगर नहीं मिली तो क्या होगा? मेरे बहुत अच्छे फैमिली में एक जानकार है, जिनसे मेरी दो दिन पहले बात हो रही थी, मैंने उसे पूछा कि सर, क्या परिस्थितिया हैं आपके व्यापार की? बिस्नसमें ने दिनली में बहुत बड़े, उन्होंने बोला, मेरे पास रभी तीन सो लोगों का स्टाफ है, और तीन सो रोपया लोगों के स्टाफ को मैं पिछले दो मैने से अपने पास रखे वे हूँ, रोके वे हूँ, कारण जिससे कि उस स्टाफ बिखरे ना, पच्छ स्टाफ को सिर्फ रोक रिये का खर्च करने हैं, जिसमें उनका रहना और खाना पीना हो रहा है, परिवार नहीं पल रहा है, उनके खर्चे पर डेके, वो हो रहे हैं, कब तक रोक पाएंगे, क्या अगले मेने लोगडाउन खुल जाएगा, नहीं पता, क्या उससे अगले म पर मंत खर्च करके उन आदमियों को रोक पाएगा, अब इसका दूसरा पहलू क्या होने वाला है, एक दिन वो व्यापारी ये बोलेगा, भईया मेरा बजट खतम हो गया, मैं तुम्हें नहीं रोक सकता, मैं अपनी फैक्टरी का खर्चा समालू या तुम्हार को समालू, पच्चेस से तीसलाग रुपर हर मेनी तुम्हार पर खर्च कर रहा हूं, वो नहीं कर पाएगा लंबे समय तक और एक दिन वहीं लोग जो तीन सो चार सो आदमी अपने दो वत की रोटी का जुवार अपने परिवार को पालने के लिए वासे निकल जाएंगे, जैसा कि कई का शियर्यों के अंदर कया चीज सुरक्षित में तर आ रही है का नोक्रियां नहीं खर्णु मैं फैक्टरियां नहीं सुरक्षित बड़े इंवस्टर् अटच चुके हैं हमेज आए और लोक은 राचले का दो समझने हमें आuding हैं मैं आपको सम्हें हैं आज मेरी बातों को अच्छा 친स मेरा उनोगों के लिए है उन लोगों को समर्कित है जिनों ने अपनी जिम्देगी के अंदर अपने डायरे को कभी ब्रेक करने की कोशिच नहीं करी और आज मैं वीडियो उन्हीं लोगों के लिए बना रहा हूँ जी हाँ, आज इस पूरे सिनेरियों के अंदर जाँ सब कुछ बन पड़ा है एक चीज, एक चीज चल रही है और वो है डायरेक्ट सेलिंग बिल्कुल, और मैं बात कर रहा हूँ डायरेक्ट सेलिंग के अंदर आर्सीम बिजनस कीजिया आर्सीम बिजनस, जो पिछले 20 साल से लोगों कोई समझाने का प्यास कर रहा है कि भाईया, अपनी दुकान बदल लो, दुकान बदलने से आप एक टीम बनाओ, नेट्वर्क बनाओ, उसके बाद आप देखोगे नेट्वर्क की ताकत क्या होती आने वाले समय के अंदर आप मैंसे कई लोगों ने आर्सीम को पिछले 20 साल, अगस सन 2000 से लेके अब तक सुना पडोसी के थुरू, रिष्टेदारों के थुरू, अंजानों के थुरू, भाईयों के थुरू, किसी ने किसी तरीके सा RCM आपकी जिंदगी में आया पर आप लोगों ने सुना, समझाने हुआ, सिर्फ सुना और डिसेजन नहीं लिया, इसलिए नहीं लिया क्योंकि आपको ऐ एक सिनेरियो हमने सिर्फ एक नाम सुनके अपने दिमार को बना लिया, और आज ही चल रहा है, आज यही चीज लोगों की जिंदगी को परिवर्तित कर रही है, जिन्होंने इस कॉंसेट को समझा, मैं आप उन लोगों से आज बात करने जा रहा हूं, और मैं आज जितने भी आरसीम के डारेक्ट सेलर, उनसे रिक्वेस्ट करूँगा, प्लीज, ये वीडियो उन लोगों तक जरूर पहुचाईए, जिन्होंने आपके परिवार के अंदर इस बिजनिस को सिर्फ और सिर्फ सुना था, पर किया नहीं, और मैं अब उन लोगों से भी रिक्वेस्ट कर है, कुछ नहीं कह सकते है, वविश्ट में क्या होने वाला है, लेकिन आज भी ये बिजनिस लोगों के जिंदगियों के अंदर इंकम पर जरिया बन रहा है, मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ, उन लोगों से, उन लोगों से, जिन्होंने बीच साल में सर्विस को सुना ही सुना है किया नहीं समझा नहीं मैं आप से रिक्वेस्ट करता हूं कि प्लीज वापिस से उन लोगों से कॉंटेक्ट कीजिए जिनोंने आपको RCM के बारे में बताया था जिनोंना RCM के बारे में आपको नोलिज दी थी जिनोंना RCM की गरहियों को आपको समझाने की कोशिश करी थी प्लीज आज आप उन लोगों से वापिस मिलिये फ्रेंड्स क्योंकि यही वो व्यापार है जो अभी भी चल रहा है और चलता रहेगा कारण दो पहला आर सीम हल्दी धनिया मिर्ची सर्व साबुन वो समान देता है जो हमारी नीड है कितना भी वड़ा वारेस आजाए कितना भी वड़ी क्रैसिस आजाए लेकिन आदमी खाना पीना नहीं छोड़ेगा और आर सीम यह दे रहा है अगर यह दे रहा है तो इंकम आपकी पर्मानेंट आप फिक्स कर सकते हैं जो अभी तक हमने नोकरियों में नहीं कर सके और दूसरे व्यापारों में नहीं कर सके तो प्लीज इसकी गराई को समझे मैं यहाँ पर सिर्व आपको इसकी गराई बताने का प्रयास कर रहा हूं कि आपसी गराई को समझे दूसरी बात RCM देता है हमारे शरीर के लिए पहनने का कपड़ा देखिए दो मेजर पॉइंट फैबरिक इनिसान किती भी क्रैसिस आ जाए नंगा नहीं गुमेगा कपड़े पहने गई पहनेगा फ्रेंट्स ये दो चीजे हैं जो बहुत महत्व होना जो RCM बिजनस दे रहा है और जिसके करान अभी इस समय इस कोरोना वाइरस के अंदर भी RCM बिजनस के दोरा कई लोगों के गरों में इंकम गई जिससे आज उनका परिवार सुरक्षित है और आज उनको कहीने कि इस बात क के अंदर जरूर आईए इसकी गहराई को समझिये फ्रेंट्स यहां खोने के लिए कुछ नहीं पाने के लिए बहुत कुछ है याद रखिए ऐसे वाइरस आते रहेंगे जिन्दगी क्या होने वाली है हमें नहीं पता लेकिन आज अगर आज आपने इस RCM बिजनस की और वापिस से उन लोगों से कॉंटेक्ट किया जिन लोगों ने एक जमाने में आपको RCM बिजनस बताया था अगर आपने उन बातों को वापिस से अपनी जिन्दगी के अंदर लाने का प्रयास किया तो आने वाले भविश्य के अंदर कोई भी चलेंज आ जाए आप इंकम अभी भी आ रही है और या आती रहेगी इसकी घरहे को आप लोग समझे प्लीज और जितने भी RCM डिरेक्ट सेलर है माँ आप लोगों से भी रिक्वरस करूंगा कि एक बार अपनी पूरानी लिस्ट निकाल के उन सब लोगों को वापिस से कॉल करके बताईए इस बिसनस की बावर को यह समय है इस समय देश को एक होने की जरूरत है इस समय हमें हमारे परिवारों को वो परिवार जो आर्सीम में जुड़े नहीं है उनको अपने साथ जोड़ने की जरूरत है और मैं उन लोगों से भी यह कहना चांबा कि जिनोना आर्सीम को जिस नजेरिया से झाप प्लीज नजरिया बडल लीजिए अभ बडले लीजिए क्युक्कि हम हम भी आप ही कितरे एंस Gins f stamp हमने भी हमारे दिल की भावना सागे तो ब्लीजे Oreo तो बिलाववान आ टिल की भावना इस बिलागे तो है किसी समय में आपको RCM बताया था चाहे वह 5 साल पहले बताया हो चाहे वह 10 साल पहले बताया हो लेकिन वापिस उन लोगों से कांटेक्ट कीजिये वापिसे समय को समझिये इसकी गहाई को समझए ed which बाते में समझे कि लोगों में क्या कहा था ये वक्त बदल चुका है इसलिए फ्रेंड्स मैं रिक्वेस्ट करता हूँ आप दोनों लोगों से जो टारेक्स से लह रहे हैं प्रीस पुराने लोगों से कॉंटेक्ट करता हूँ जिन्होंने कभी आरसीम को सिर्फ देखा था पर क किया नहीं एक बार इस कॉंसेट की पावर को समझ के हमारा साथ दीजिए आपके परिवार में खुशिया लाने की गारेंटी हम देते हैं अगर आपने इस कॉंसेट को देखा सुना अच्छे से समझा और इसको बराबर फॉलो करके काम किया तो आज आपका परिवार किसी भ आपको समालेगा मैरा इतना साही कहना था बहुत-бहुत धन्यवाद करता हूँ कि मेरी बाते आप मेरे बाते, बाते है राता, आप मेरे भावना के न si finns को समय देंगे और अपनी जिन्दगी को और अपने परिवार को सिक्योर करेंगे बहुत-बहुत नमस्कार थैंक यू लग यू